नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
आज के इस वीडियो में हम जीएस पेपर वन के नेशनल freedom struggle मूवमेंट से रिलेटेड टॉपिक को डिस्कस करेंगे, जो कि है महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस के बीच विचारों में क्या डिफरेंस था, ये देखेंगे हम क्वेश्चन के फॉर्म में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन पूछ रहा है कि स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस के दृष्टिकोणों में क्या अंतर था। What were the differences between the ideologies of Mahatma Gandhi and Subhash Chandra Bose in the freedom struggle. हम आंसर की शुरुआत करेंगे ये बताते हुए कि विद देयर कॉन्ट्रास्टिंग आइडियोलॉजीज यानी विपरीत विचारधाराओं के साथ महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस ने पैरेलली यानी समान रूप से भारत के स्वतंत्रता संग्राम में कंट्रीब्यूट किया, अपना योगदान दिया। महात्मा गांधी अपने तरीकों से योगदान दे रहे थे, साथ ही साथ उसी समय पे सुभाष चंद्र बोस अपने विचारधाराओं के साथ, अपनी तरीकों के साथ स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़े हुए थे। इवन विद कंट्रास्टिंग थॉट्स, विपरीत विचारधाराओं के बावजूद भी they both had mutual respect for each other. दोनों परस, दोनों में परस्पर बहुत सम्मान था। आपको जैसे पता ही होगा, अब जब सुभाष चंद्र बोस बर्मा में थे तो उस टाइम पे अपनी एक रेडियो की स्पीच के दौरान उन्होंने महात्मा गांधी को फादर ऑफ द नेशन का खिताब दिया था, फादर ऑफ द नेशन बुलाया था सबसे पहली बार, उन्होंने ही टाइटल दिया था महात्मा गांधी जी को। और महात्मा गांधी जी भी ये नहीं कि सिर्फ सुभाष चंद्र बोस की तरफ से एक तरफा ये रिस्पेक्ट थी, महात्मा गांधी जी भी सुभाष चंद्र बोस को बहुत रिस्पेक्ट दिया करते थे। उन्होंने सुभाष चंद्र बोस को प्रिंस अमंग द पेट्रियट्स की उपाधि दी थी। तो इस तरीके से दोनों ने ही अपने अपने तरीकों से स्वतंत्रता संग्राम में समान रूप से योगदान दिया था। अब हम देखेंगे कि महात्मा गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस जी की आइडियोलॉजीज में डिफरेंस होने के साथ साथ कुछ समानताएं भी थीं, कुछ उनकी विचारधाराओं में समानताएं भी थी। समानताएं क्या थी कि दोनों ही सोशलिज्म यानी समाजवाद को महत्व दिया करते थे। दोनों का ये मानना था कि आज़ादी मिलने के बाद, फ्रीडम मिलने के बाद देश में समाजवाद को महत्व दिया जाए। फिर दोनों ही अनटचेबिलिटी, कम्युनलिज्म के खिलाफ थे। दोनों ही चाहते थे कि महिलाओं का सशक्तिकरण किया जाए, महिलाओं का एम्पावरमेंट किया जाए। तो इन जो समाजवाद को को लेकर के, समाज के उद्धार को लेकर के जो दोनों की विचारधाराएं थी वो बहुत सिमिलर थी। अब हमारा क्वेश्चन जो पूछ रहा है डिफरेंसेस क्या थे, अब हम उसकी तरफ आएंगे और अपने डिफरेंसेस बताएंगे कि महात्मा गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस जी के बीच विचारधाराओं में क्या डिफरेंस थे, क्या अंतर थे। तो पहला डिफरेंस तो ये था कि गांधी जी अहिंसा और सत्याग्रह के मार्ग पर चलते थे।
और उनका ये मानना था कि अहिंसा और सत्याग्रह का यूज़ करके ही फ्रीडम मिलनी चाहिए, आज़ादी मिलनी चाहिए। लेकिन बोस का Subhash Chandra Bose जी का ये मानना था कि हमें बस अब आज़ादी की ज़रूरत है, अब हमें आज़ादी मिलनी चाहिए, तो वो अपने मिलिटेंट तरीकों से भी आज़ादी पाने को तैयार थे, बस उन्हें आज़ादी चाहिए थी। ये उनका ये मानना था कि जो अब समय आ गया है वो सत्याग्रह और अहिंसा जैसे चीज़ों के लिए रेलेवेंट नहीं है, शायद अब इस टाइम पे आकर के ये अहिंसा से आज़ादी ना मिल पाए, तो यहाँ पे डिफरेंस आ जाता है। उसके बाद गांधी जी के लिए सेल्फ रूल का मतलब था राम राज्य और बोस के लिए सेल्फ रूल का मतलब था, स्वशासन का मतलब था कि आज़ादी हो सोशल इकोनॉमिक इनक्वालिटी, कास्टिज्म और इंटॉलरेंस से, यानी कि सामाजिक आर्थिक असमानताओं से, जातिवाद से, असहिष्णुता से जब आज़ादी मिलेगी तो उसे स्वराज, स्वशासन माना जाएगा। जब गांधी जी, तीसरा डिफरेंस ये है कि गांधी जी फेवर में थे कि डिसेंट्रलाइजेशन किया जाए, अर्थव्यवस्था का विकेंद्रीकरण किया जाए। वहीं पे Subhash Chandra Bose जी का मानना था कि एक लार्ज स्केल पे इंडिया में इंडस्ट्रियलाइजेशन होना चाहिए, जिससे कि इंडिया में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ सके, बाकी देश, जो देश इस टाइम आगे बढ़ रहे हैं उनका मुकाबला कर सके इंडिया। तो यहाँ पे एक डिफरेंस आ जाता है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। फिर हमारा चौथा डिफरेंस क्या है, Gandhi ji English system of education के अगेंस्ट थे। उनका मानना था कि मातृभाषा में, वर्नाकुलर लैंग्वेज में शिक्षा दी जानी चाहिए। वहीं Subhash Chandra Bose जी का मानना था कि हायर एजुकेशन मिलनी चाहिए यूथ को, देश के युवा को, टेक्निकल और साइंटिफिक फील्ड में और इंग्लिश लैंग्वेज में। गांधी जी के पास सपोर्ट था कॉमन पीपल का, हर क्लास के लोग गांधी जी से जुड़े थे, स्टूडेंट हों, महिलाएँ हों, जो आपके किसान थे, सारे क्लास के लोग गांधी जी से जुड़े थे। तो गांधी जी की अप्रोच को एक यूनिवर्सल रूप मिला क्योंकि वो बहुत सारे जनमानस से जुड़ पाए। वहीं दूसरी ओर सुभाष चंद्र जी के साथ किसान और वर्कर जुड़े थे जो कि मिलिटेंट अप्रोच रखते थे। उसके बाद जो हमारा लास्ट डिफरेंस हम मेंशन करेंगे था कि गांधी जी विश्व युद्ध के दौरान चाहते थे कि अंग्रेज़ों का समर्थन करना चाहिए, लेकिन Subhash Chandra Bose को वो मौका बहुत अच्छा लगा। उन्हें लगा कि जो ब्रिटेन के दुश्मन हैं जैसे नाजी हैं और जब बाद में जापान के साथ मिलकर के वो इस समय का उपयोग कर सकते हैं कमज़ोर ब्रिटेन को और कमज़ोर करने के लिए। तो यहाँ बहुत बड़ा मतभेद आ गया गांधी जी और Subhash Chandra Bose की विचारधाराओं में। कंक्लूजन देने से पहले मेरे पास एक इन्फॉर्मेशन है कि स्टडी फॉर civil services के UPPSC प्री और मेंस 2022 के पेड ग्रुप्स स्टार्ट हो गए हैं। तो आप नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करके इन पेड ग्रुप्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं, उन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। इन पेड ग्रुप्स में आपको वन टू वन गाइडेंस के साथ फुल मटेरियल दिया जाएगा, साथ ही साथ आपके आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करवाई जाएगी, आपके आंसर्स को रिव्यू किया जाएगा। तो अपनी प्रिपरेशन को और अच्छा करने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करिए और ग्रुप्स को ज्वाइन करिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
हम अपने आंसर को अब कंक्लूड करेंगे। हम बताएँगे कि महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस ने अपने अपने मेथड्स ऑफ स्ट्रगल यानी अपने अपने संघर्ष के तरीकों को अपनाया था। दोनों की विचारधाराएँ डिफरेंट थी, लेकिन पैरेलली दोनों ने अपने अपने मेथड से योगदान दिया था। Subhash Chandra Bose तब नहीं थे जब भारत को आज़ादी मिली। दुर्भाग्यवश उन्नीस सौ तिरालीस में प्लेन क्रैश में उनकी मृत्यु हो चुकी थी, लेकिन 1921 से लेकर के 1943 तक जो उन्होंने योगदान दिया है भारत में अंग्रेज़ी सरकार की जड़ों को कम करने के लिए, उन्हें नेग्लेक्ट नहीं किया जा सकता। और अगर वो होते तो कुछ सालों में और उन्होंने और लेवल पे काम किया होता बड़ा। लेकिन महात्मा गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस जी दोनों ही बहुत बड़े लीडर थे। दोनों ने ही अपनी पूरी कोशिश की, अपनी सब कुछ लगा करके उन्होंने देश को आज़ादी दिलाई। तो दोनों का ही बराबर का योगदान रहा है और दोनों को बराबर का सम्मान मिलना चाहिए। ये उन दोनों की विचारधाराओं में डिफरेंस था, लेकिन उन दोनों में परस्पर बहुत ज़्यादा एक दूसरे को लेकर के इज्जत थी। एक दूसरे के तरीकों से बस थोड़ा सा वो मेल नहीं खाते थे उनके विचार। तो इसी के साथ हम आंसर को कंक्लूड करेंगे और आगे आने वाले वीडियो में हम डिस्कस करते रहेंगे हिस्ट्री से रिलेटेड और भी टॉपिक। तो बने रहिएगा चैनल के साथ। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।